Hello dear student, welcome back. इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूं गुजरात का मध्यकालीन इतिहास। देखिए, प्राचीन इतिहास में आपको पढ़ा चुका हूं, इस वीडियो में मैं मध्यकालीन इतिहास की बात करूंगा। इस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखना ताकि ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए और आपको कहीं कोई दिक्कत ना हो। इस वीडियो में मैं उन तथ्यों पर बहुत ज़्यादा चर्चा करूंगा जो प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और बार-बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अगर आप लोग अपने नोट्स बनाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट की लिंक आपको मिल जाएगी, तो वहां से जाके आप लोग बना सकते हो। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं मेडिवल हिस्ट्री ऑफ गुजरात। यह है सूचना, तो इसे आप जरूर पढ़ें। वीडियो की शुरुआत यहां से करेंगे जफर खान का इतिहास। जफर खान को तेरह सौ इक्यानवे ईस्वी में तुगलक वंश के शासक नासिरुद्दीन मोहम्मद तुगलक ने गुजरात का सूबेदार नियुक्त किया था। जफर खान को दिल्ली के सुल्तानों के द्वारा नियुक्त गुजरात का अंतिम सूबेदार माना जाता है। चौदह सौ सात ईस्वी में जफर खान ने मुजफ्फर शाह की उपाधि धारण कर गुजरात में स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। जफर खान का शासनकाल चौदह सौ सात से चौदह सौ ग्यारह ईस्वी के मध्य में था। तो अब यहाँ पे करते हैं थोड़ी सी चर्चा। तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि जफर खान को किसने सूबेदार नियुक्त किया था गुजरात का? नासिरुद्दीन मोहम्मद तुगलक ने किया था। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और कब किया था? तेरह सौ इक्यानवे ईस्वी में किया था। और अंतिम सूबेदार किसको माना जाता है? अंतिम सूबेदार जफर खान को ही माना जाता है, क्योंकि जफर खान के बाद गुजरात में कोई भी सूबेदार नहीं नियुक्त किया गया था। इसके बाद गुजरात में स्वतंत्र सत्ता की स्थापना हुई और शासक बने, इसीलिए गुजरात का अंतिम सूबेदार जफर खान को माना जाता है। चौदह सौ सात में क्या हुआ कि जफर खान ने मुजफ्फर शाह की उपाधि धारण करके गुजरात में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। तो यहां पर थोड़ा डिटेल से समझ लेते हैं। तेरह सौ अंठानवे में क्या हुआ कि तैमूर ने आक्रमण किया था दिल्ली पे। तो तैमूर के आक्रमण के बाद दिल्ली सल्तनत की जो सत्ता थी वो डगमगा गई थी और कोई भी मजबूत शासक नहीं हुआ था उस समय वहां पे। तो इसी का फायदा किसने उठाया था? अधिकतर सूबेदारों ने उठाया था और स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर दिया था। और यही फायदा किसने उठाया था? जफर खान ने भी उठाया। जफर खान ने चौदह सौ सात में मुजफ्फर शाह की उपाधि धारण की और गुजरात में स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। जफर खान के अगर शासनकाल की बात करें तो शासनकाल चौदह सौ सात से चौदह सौ ग्यारह ईस्वी के मध्य में था। लेकिन सूबेदार के रूप में अगर बात करें तो तेरह सौ इक्यानवे से चौदह सौ सात ईस्वी के मध्य का जो पीरियड है, तो इस दौरान जफर खान ने एक सूबेदार के रूप में अपनी भूमिका निभाई थी। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। शासक के रूप में केवल चार वर्ष का शासनकाल था।
अब बात करते हैं अहमद शाह के इतिहास पर। अहमद शाह को गुजरात में स्वतंत्र राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। 1413 ईस्वी में अहमद शाह ने प्राचीन नगर असावल या आसवाल के निकट अहमदाबाद नामक एक नए नगर को बसाया था। अहमद शाह ने अपनी राजधानी पाटन से स्थानांतरित करके अहमदाबाद में बनाई थी। अहमद शाह के शासनकाल में ही मिस्र के विद्वान बदरुद्दीन दमामीनी ने गुजरात की यात्रा की थी। तो चलिए यहाँ पे थोड़ा समझ लेते हैं। सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है, ये पहला पॉइंट है, गुजरात में वास्तविक संस्थापक किसको माना जाता है स्वतंत्र सत्ता का, तो वो माना जाता है अहमद शाह को। और अहमद शाह ने ही 1413 ईस्वी में क्या किया था कि अहमदाबाद को बसाया था, जो कि आज एक बहुत ही प्रसिद्ध शहर माना जाता है गुजरात का। तो इसीलिए इसको आपको विशेष तौर पे याद रखना है। और पहले राजधानी कहाँ थी? पाटन में थी, लेकिन पाटन से स्थानांतरित करके अहमदाबाद में राजधानी किसने बनाई थी? अहमद शाह ने ही बनाई थी। और अहमद शाह के शासनकाल में मिस्र के एक प्रसिद्ध विद्वान थे जिनका नाम था बदरुद्दीन दमामीनी। तो बदरुद्दीन दमामीनी ने उस समय गुजरात की यात्रा की थी। बदरुद्दीन दमामीनी ने अहमद शाह को सुल्तानों में विद्वान तथा विद्वानों का सुल्तान कहा था। गुजरात में सर्वप्रथम जजिया कर लगाने वाला शासक अहमद शाह को ही माना जाता है, जिसने सिद्धपुर अभियान के दौरान जजिया कर लगाया था। सिद्धपुर अभियान के दौरान ही अहमद शाह ने अनेक मंदिरों को तुड़वा दिया था। अहमदाबाद में जामा मस्जिद और तीन दरवाजा का निर्माण अहमद शाह ने ही करवाया था। अहमद शाह का शासनकाल 1411 से 1442 ईस्वी के मध्य में था। तो अब यहाँ पे कर लेते हैं थोड़ी सी चर्चा। बदरुद्दीन दमामीनी ने क्या कहा था अहमद शाह के बारे में? सुल्तानों में विद्वान तथा विद्वानों का सुल्तान। ये किसने कहा था? बदरुद्दीन दमामीनी ने कहा था। किसके लिए कहा था? अहमद शाह के लिए कहा था। और गुजरात में सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था? अहमद शाह ने ही लगाया था और सिद्धपुर अभियान के दौरान लगाया था। इसको आपको विशेष तौर पे याद रखना है क्योंकि ये कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है। और सिद्धपुर अभियान के दौरान ही प्राचीन कई जो मंदिर थे वो तोड़वा दिए थे अहमद शाह ने। अहमद शाह को धार्मिक रूप से असहिष्णु शासक माना जाता है। अहमदाबाद में जामा मस्जिद और तीन दरवाजा का निर्माण अहमद शाह ने ही करवाया था। अहमद शाह का शासनकाल 1411 से 1442 ईस्वी के मध्य में था। तो इसमें आपको क्या याद रखना है? इसमें आपको याद रखना है जितना ये मैंने हाईलाइट किया हुआ है ये सभी आपको याद रखना है।
अब बात करते हैं गयासुद्दीन मोहम्मद शाह के इतिहास पर। गयासुद्दीन मोहम्मद शाह को अहमद शाह का पुत्र माना जाता है। गयासुद्दीन मोहम्मद शाह का वास्तविक नाम मोहम्मद खान था। गयासुद्दीन मोहम्मद शाह की उदारता के कारण उसे जरबक्स या करीम कहा जाता था। गयासुद्दीन मोहम्मद शाह को दयालु होने के कारण सोना दान करने वाला शासक भी कहा जाता था। तो अब यहाँ पर थोड़ी सी कर लेते हैं चर्चा। गयासुद्दीन मोहम्मद शाह को किसका पुत्र माना जाता है? अहमद शाह का पुत्र माना जाता है। और वास्तविक नाम क्या था? मोहम्मद खान वास्तविक नाम था। उदारता के कारण उसे जरबक्स या करीम भी कहा जाता था। इसको आपको ध्यान रखना है, ये एक बार एग्जाम में पूछा गया था। सोना दान करने वाला शासक भी इसीलिए कहा जाता था क्योंकि बहुत ज्यादा दयालु शासक था, इसीलिए उसे सोना दान करने वाला शासक भी कहा जाता था। गयासुद्दीन मोहम्मद का शासनकाल 1446 से 1451 ईस्वी के मध्य में था। गयासुद्दीन मोहम्मद शाह के बाद उसका पुत्र कुतुबुद्दीन अहमद शाह द्वितीय शासक हुआ, जिसने 1451 से 1459 ईस्वी के मध्य में शासन किया था। लेकिन इसके शासनकाल में कोई भी ऐसा विशेष कार्य नहीं हुआ जो प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो, इसीलिए मैंने केवल यहाँ पर नाम और शासनकाल लिखा हुआ है। अब बात करते हैं महमूद शाह बेगड़ा के इतिहास पर। महमूद शाह बेगड़ा को इसका सबसे प्रसिद्ध शासक माना जाता है। आपने कहीं ना कहीं इसका नाम जरूर सुना होगा। महमूद शाह को गुजरात का सबसे प्रसिद्ध और महान शासक माना जाता है। महमूद शाह का वास्तविक नाम फतेह खान था, जिसने चौदह सौ उनसठ ईस्वी में सुल्तान नासरुद्दीन अब्दुल फतेह महमूद शाह की उपाधि धारण कर सिंहासन प्राप्त किया था। नाम काफी लंबा है, लेकिन इतिहास में महमूद शाह बेगड़ा के नाम से प्रसिद्ध है। महमूद शाह ने चौदह सौ छियासठ ईस्वी में गिरनार के राजा राव मंडलिक को पराजित करके गिरनार के निकट मुस्तफाबाद नामक नगर को बसाया था और उसे दूसरी राजधानी का दर्जा प्रदान किया था। यहाँ पे आपको क्या याद रखना है? यहाँ पे आपको वास्तविक नाम याद रखना है, सुल्तान नासरुद्दीन अब्दुल फतेह महमूद शाह। तो काफी लंबा नाम है, तो इसको आपको यहाँ पे याद रखना है। महमूद शाह ने चौदह सौ बयासी ईस्वी में चंपानेर के राजा जयसिंह को पराजित करके चंपानेर के पास मोहम्मदाबाद नामक नगर को बसाया था और वहां बाग फिरदौस की स्थापना की थी। गिरनार व चंपानेर विजय के कारण महमूद को बेगड़ा की उपाधि प्राप्त हुई थी। महमूद शाह बेगड़ा को सिकंदर लोदी का मित्र एवं समकालीन माना जाता है।
इब्न ए खल्लिकान की पुस्तक जीवनी कोश का फारसी में अनुवाद यूसुफ बिन अहमद ने मंजरुल इंसान के नाम से किया था, जो महमूद शाह बेगड़ा को समर्पित है। अब यहाँ पे कर लेते हैं थोड़ी सी चर्चा। महमूद शाह ने चौदह सौ बयासी में क्या किया था कि चंपानेर के राजा जो थे, जिनका नाम था जयसिंह, उनको पराजित करके मोहम्मदाबाद नामक नगर को बसाया था। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। और मोहम्मदाबाद में ही बाग ए फिरदौस की स्थापना भी की थी। गिरनार विजय और चंपानेर विजय के कारण ही महमूद शाह को बेगड़ा की उपाधि प्राप्त हुई थी। इसको आपको विशेष तौर पे याद रखना है क्योंकि इसको बहुत सारे एग्जाम में अब तक पूछा जा चुका है। महमूद शाह बेगड़ा को सिकंदर लोधी का मित्र उस समकालीन माना जाता है। एक चीज आपको और याद रखना है यहाँ पे कि इब्न ए खल्लिकान की एक पुस्तक थी जीवनी कोश, उसका फारसी में किसने अनुवाद किया था? यूसुफ बिन अहमद ने किया था, मंजरुल इंसान के नाम से किया था। और ये ग्रंथ जो है वो महमूद शाह बेगड़ा को ही समर्पित है। ये बहुत ही प्रसिद्ध है, इसमें सारी जानकारी महमूद शाह बेगड़ा के बारे में लिखी हुई है। महमूद शाह बेगड़ा के दरबार में उदयराज नामक कवि थे, जिसने महमूद शाह की प्रशंसा में महमूद चरित नामक काव्य ग्रंथ लिखा था। यात्री बारबोसा ने महमूद शाह बेगड़ा के बारे में लिखा है कि बचपन से ही महमूद को किसी विष का नियमित रूप से सेवन कराया गया था, अतः उसके हाथ पर यदि कोई मक्खी बैठ जाती थी तो वह फूल कर तुरंत मर जाती थी। वह पेटू के नाम से भी प्रसिद्ध था। तो यहाँ पे एक ये लाइन है जो आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। बारबोसा ने अपने लेखों में महमूद शाह बेगड़ा को विष पुरुष भी लिखा हुआ है। विष पुरुष का मतलब होता है एक जहरीला इंसान। महमूद शाह बेगड़ा का शासनकाल चौदह सौ उनसठ से पंद्रह सौ ग्यारह ईस्वी के मध्य में था। तो इसमें आपको क्या याद रखना है? इसमें आपको याद रखना है जितना मैंने हाईलाइट किया हुआ है ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। खास तौर पे अहमद शाह के बारे में और महमूद बेगड़ा के बारे में आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। अब बात करते हैं मुजफ्फर शाह द्वितीय के इतिहास पर। मुजफ्फर शाह द्वितीय को महमूद शाह बेगड़ा का पुत्र माना जाता है। दयालुता के कारण उसे मुजफ्फर हलीम के नाम से भी जाना जाता था। मुजफ्फर शाह द्वितीय के दरबार की मुख्य नर्तकी बाई झाऊ थी। मुजफ्फर शाह द्वितीय के शासनकाल में हज यात्रियों से पैसा नहीं लिया जाता था। मुजफ्फर शाह द्वितीय का शासनकाल 1511 से 1526 ईस्वी के मध्य में था। मुजफ्फर शाह द्वितीय के शासनकाल से आपको केवल एक ही चीज याद रखनी है कि मुजफ्फर शाह द्वितीय के शासनकाल में जो हज यात्री होते थे उनसे कोई भी पैसा नहीं लिया जाता था।
मुजफ्फर शाह द्वितीय के बाद सिकंदर गुजरात का शासक हुआ, जिसने अप्रैल 1526 से मई 1526 के मध्य शासन किया, परंतु इसके शासनकाल में कोई विशेष कार्य नहीं हुआ था। अब बात करते हैं बहादुर शाह के इतिहास पर। बहादुर शाह को गुजरात का अंतिम महान शासक माना जाता है। बहादुर शाह ने पुर्तगालियों से दीव पर विजय प्राप्त की तथा वहां पर विजय स्तंभ यानी कि बुर्ज बहादुर शाही का निर्माण भी करवाया था। 1535 ईस्वी में बहादुर शाह ने चित्तौड़ के राजा राणा विक्रमजीत सिंह को पराजित कर चित्तौड़ पर अधिकार कर लिया था। बहादुर शाह के सबसे विश्वास पात्र दरबारी नरसिंह देव और पृथ्वीराज थे। तो यहाँ पर थोड़ा मैं आपको समझाना चाहूंगा। बहादुर शाह को गुजरात का अंतिम महान शासक माना जाता है, इसको आपको विशेष तौर पे याद रखना है। और विजय स्तंभ का निर्माण कहाँ पे करवाया था? दीव में करवाया था। और किस खुशी में करवाया था? पुर्तगालियों पर विजय प्राप्त करने की खुशी में बहादुर शाह ने करवाया था। और इस विजय स्तंभ को बुर्ज बहादुर शाही का नाम भी दिया गया था। नरसिंह देव ग्वालियर के राजा मानसिंह के भतीजे तथा पृथ्वीराज राणा सांगा के भतीजे थे और ये दोनों सबसे विश्वास पात्र व्यक्ति थे बहादुर शाह के। बहादुर शाह ने महान संगीतज्ञ मंझ कलावंत को अपना संरक्षण प्रदान किया था। बहादुर शाह का शासनकाल 1526 से 1537 ईस्वी के मध्य में था। बहादुर शाह के बाद कई अयोग्य शासक हुए और अंत में 1572 में मुगल शासक अकबर ने गुजरात को मुगल साम्राज्य में शामिल कर लिया था। तो यहाँ पे आपको क्या याद रखना है? पहला पॉइंट तो आपको ये याद रखना है कि बहादुर शाह को गुजरात का अंतिम महान शासक माना जाता है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। दूसरा पॉइंट आपको याद रखना है कि 1572 में मुगल शासक अकबर ने गुजरात को मुगल साम्राज्य में शामिल कर लिया था। आपको ये भी याद रखना है कि बहादुर शाह का जो शासनकाल 1526 से 1537 तक था, 37 के बाद कई अयोग्य शासक हुए और इसी कारण 1572 में गुजरात मुगल साम्राज्य का हिस्सा बन गया था। तो ये तो था गुजरात का मध्यकालीन इतिहास। वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा और अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ अधूरा छूट गया है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो उसको मैं वीडियो में तो एडिट नहीं कर सकता, लेकिन वेबसाइट पे अपडेट कर सकता हूं, तो वहां से जाके आप लोग देख सकते हो उसे। अगर आप लोग अपने नोट्स बनाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट की लिंक आपको मिल जाएगी, तो वहां से जाके आप अपने नोट्स तैयार कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।